Hello my dear students, welcome to EduFiber education. मैं अजय सर, आज आपने जो एग्जाम देकर के आया, मैंने क्या बताया था कि एग्जाम देकर आओ और आंसर यहाँ पे मिलाओ, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, आज आपका जो एग्जाम हुआ वो हिंदी ए का है ना, तो उसका मैं आंसर की लेकर के आ गया हूँ। तो बिना देर किए हुए सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आपने कितना सही किया है, क्या स्कोर किया है, आपको घर जाते ही पता चल जाएगा। बशर्ते एग्जाम दे के आओ और EduFiber में क्या आंसर की मिलाओ, ठीक है। तो चलिए बिना देर के हुए सेशन को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि पहला प्रश्न हमसे क्या पूछा गया है। तो सबसे पहले देखते हैं क्या है कि गद्यांश को पढ़ना था और ध्यानपूर्वक इसका उत्तर देना था, जिसमें से एक से चार तक आपसे प्रश्न पूछा गया है, तो आपने पढ़ ही लिया होगा बढ़िया से। अब देखते हैं सीधे प्रश्न की ओर आते हैं कि गाछ वृक्ष का अर्थ क्या होता है। गाछ वृक्ष का अर्थ होता है फल, फूल, घास पात, पेड़ पौधे या मिट्टी पानी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो, पेड़ पौधे, ठीक है। चलिए अगला है, गाछ वृक्ष के क्या नहीं होते? पत्ते नहीं होते, फल नहीं होते, फूल नहीं होते या दांत नहीं होते। क्या नहीं होते? तो मेरे प्यारे बच्चों दांत नहीं होते, ठीक है। गाछ वृक्ष के, देखिए अगला है कि गाछ वृक्ष किसके द्वारा माटी से रसपान करते हैं? किसके द्वारा, किसके द्वारा रसपान करते हैं? जड़ के द्वारा, तना के द्वारा, टहनी के द्वारा या फिर पत्तों के द्वारा। तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? जड़ के द्वारा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं कि पेड़ कब मर जाता है? मिट्टी न मिलने पर, दवा न मिलने पर, पानी न मिलने पर या खाद न मिलने पर। राइट आंसर क्या हो जाएगा? पानी न मिलने पर पेड़ पौधे मर जाते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि प्रस्तुत पदांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और पांच से आठ के लिए आपको क्या करना है, सही विकल्प का चयन करना है, ठीक है। तो बढ़िया से इसको पढ़ लेना है और फिर देखते हैं कि आपने क्या किया है। चलिए देखिए, आपके सामने प्रश्न है कि धनुष को, धनुष से छूटा हुआ बाण क्या करता है? लक्ष्य भेदता है, प्रभेद करता है, अभेद करता है या अभेद करता है। तो मेरे प्यारे बच्चों राइट आंसर क्या हो जाएगा? लक्ष्य भेद करता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है कि लक्ष्य के पथिक कंटकों को क्या मानते हैं? पत्ते मानते हैं, पौधे मानते हैं, फल मानते हैं या फूल मानते हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए कि लक्ष्य के पथिक कंटकों को क्या मानते हैं? तो फूल मानते हैं, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा फूल। बाल रवि की किरणें कैसी होती है? रजत होती है, स्वर्ण होती है, हरित होती है, श्याम होता है। तो मेरे प्यारे बच्चों राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वर्ण होता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं कि यहां तक, यहां तक पहुंचे बिना पथिक विश्राम नहीं करना चाहता है। कहां तक? घर तक, लक्ष्य तक, धर्मशाला तक या बाजार तक। कहां तक? लक्ष्य तक। वो लक्ष्य तक पहुंचना चाहता है तब तक जब तक कि वो वहां तक ना पहुंच जाए, वो कहीं आराम नहीं करना चाहता, कहीं विश्राम नहीं करना चाहता, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं कि निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प का चयन कीजिए।
क्या है कि जिस वाक्य में, देखिए ध्यान दीजिए, कर्ता और क्रिया उपस्थित हो वह कौन सी क्रिया होती है? तो क्या होगा? अकर्मक होगा, द्विकर्मक होगा, सकर्मक होगा या प्रेरणात्मक होगा? तो मेरे प्यारे बच्चों राइट आंसर क्या हो जाएगा? अकर्मक क्रिया। क्या? क्योंकि यहाँ पे कर्म नहीं है, यहाँ क्या है? कर्ता और क्रिया है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं कि बच्चा पुस्तक पढ़ रहा है, कौन सा क्रिया है? तो ये क्या हो जाएगा? ये आपका हो जाएगा सकर्मक क्रिया, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है किसान खेत जोत रहा है, किसान खेत जोत रहा है, इसमें क्रियापद कौन सा है? तो आपसे क्या पूछा जा रहा है? क्रियापद। यहाँ तो जोत रहा है, देखिए ये क्रियापद हो गया, तो ना किसान होगा, ना जोत होगा, ना खेत होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? जोत रहा है। क्या होगा? जोत रहा है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि कौन सा, देखिए कौन सा वाक्य अकर्मक क्रिया का उदाहरण है? रमेश हंस रहा है, वह गीत गा रहा है, माँ भोजन बना रही है, मैं शरबत पी रहा हूं। मेरे प्यारे बच्चों राइट आंसर क्या हो जाएगा? अकर्मक क्रिया का उदाहरण है रमेश हंस रहा है, ठीक है। चलिए अगला देखिए कि अंबर का एक अर्थ होता है वस्त्र, तो दूसरा क्या होगा? एक अंबर का अर्थ होता है वस्त्र होता है, तो दूसरा क्या हो जाएगा? दूसरा आकाश हो जाएगा, क्योंकि अंबर मतलब भी आकाश होता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से निम्न में से कौन श्वेत का अनेकार्थी शब्द, देखिए यहां पर क्या पूछा जा रहा है कि नहीं है, यहां पे गौर कीजिएगा नहीं है, अर्थात बाकी जो होगा वो होगा। तो देखिए सफेद वो भी होता है, श्वेत मतलब उजाला, श्याम सफेदी, राइट आंसर क्या हो जाएगा? श्याम, इसका अर्थ होता है काला, बाकी का सफेद, ठीक है। चलिए अगला है कि निम्न में से कौन सा शब्द समुच्चय बोधक अवयव है? तो क्या हो जाएगा? धीरे धीरे, या फिर अथवा, या फिर वाह, या फिर अरे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अथवा, अथवा इज राइट आंसर, ठीक है, पंद्रह का तीन। चलिए अगला है कि पत्ता नहीं, पत, पता नहीं वह खाली जगह चला गया, सही अवयव पद को चुनना है। अब देखिए मैंने क्या बताया था अवयव में आपको कि आपको एक एक वर्ड को वहां पे बैठा के देखना है, जो फिट बैठ जाएगा भाई वो अवयव में वही सही हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए पता नहीं वह यहां चला गया, गलत। पता नहीं वहां चला गया, गलत। पता नहीं वह तब चला गया, ये भी फिट नहीं बैठ रहा है। अब यहां पर देखिए पता नहीं वह कब चला गया, तो ये फिट बैठ रहा है ना। तो चलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? कब, यानी सही अवयव पद क्या हो जाएगा यहाँ पे? चार, कब। चलिए अगला प्रश्न है कि शिक्षक चाहते हैं कि उनके विद्यार्थी अच्छा बने, शिक्षक चाहते हैं कि उनके विद्यार्थी अच्छा बने, यह कौन सा वाक्य है? यह कौन सा वाक्य है? सरल है, संयुक्त है, मिश्र है या उपवाक्य है? तो मेरे प्यारे बच्चों मैंने क्या बताया था कि शिक्षक चाहते हैं कि उनके विद्यार्थी अच्छा बने, या मिश्र वाक्य है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि प्रतिदिन कौन सा समास है। लीजिए जी, मैंने आपको एक दिन पहले समास को बढ़िया से बताया और आ गया आपके सामने। तो प्रतिदिन कौन सा समास है? तो मेरे प्यारे बच्चों राइट क्या होगा? अव्ययीभाव समास। क्यों? क्योंकि मैंने बताया था कि बेटा जो ये मूल शब्द है उसके आगे क्या लगा हुआ है? उपसर्ग, यानी जितने भी उपसर्ग वाले शब्द होंगे वो क्या होगा? अव्ययीभाव समास होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अव्ययीभाव, ठीक है। चलिए अगला है कि निम्न में से बहुव्रीहि समास कौन सा है। देखिए समास से आ गया ना, तो लंबोदर, जिसका लंबा हो उदर, अर्थात मैंने क्या बताया कि दो पद को मिला करके जब तीसरे की बात हो वहां पर क्या होगा? बहुव्रीहि समास होगा। अर्थात लंबा है जिसका उदर, बात किसकी हो रही है? गणेश जी की। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? लंबोदर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं कि हमें से क्या पूछा गया। पक्षी आकाश में उड़ेंगे, देखिए यहां पर गौर कीजिए, पक्षी आकाश में उड़ेंगे, यह कौन सा वाच्य है? कर्तृवाच्य है, भाववाच्य है, कर्मवाच्य है, या इनमें से कोई नहीं? तो मेरे प्यारे बच्चों राइट आंसर क्या हो जाएगा? कर्तृवाच्य है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं कि प्रस्तुत गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों का सही विकल्प को चयन करना है। अब आपको बढ़िया से पढ़ लिए होंगे, मार के भी आ गए होंगे, तो अब मिलाइए ना सही सही, टाइम वेस्ट नहीं। चलिए अगला देखते हैं कि बाल गोविंद भगत का बेटा कितना था? कितना बेटा था? एक। मैंने आपको जो जो करवाया था हर एक चैप्टर का सारा प्रश्न यहाँ देखने को मिल रहा है आपको, तो घबराने की बात नहीं है, दम भर के आप लोग क्वेश्चन उड़ा के आएंगे। एक स्टूडेंट का मैं देख ही रहा हूं, देखिए नोटिस किया मैं कि वो बच्चा सारा का सारा सही बना के आया भाई, तो बढ़िया से पढ़ा होगा। चलिए आप लोग भी उड़ा करके आए होंगे, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं कि बाल गोविंद भगत का बेटा कैसा था। शायद थोड़ा सा ये क्लियर नहीं है, आ नहीं रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। बाल गोविंद भगत का बेटा कैसा था मैं बता देता हूं। सुस्त लिखा हुआ है यहाँ पे, क्या है सुस्त? यहाँ तंदुरुस्त, दुरुस्त और सुस्त एवं बोदासा, मैंने बताया था बोदासा, सुस्त और बोदासा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं कि इसको भी पढ़ लेना है आपको और उत्तर देना है। फादर बुल्के की मृत्यु किस रोग से हुई थी? तो जहरबाद से हुआ था, ठीक है। किससे हुआ था? जहरबाद से, ना कैंसर से हुई, ना तपेदिक से, ना फिर ज्वर से, जहरबाद से हुआ था। चलिए अगला है कि विधान का अर्थ क्या होता है। विधान का अर्थ क्या होता है? विधा, विघ्न, विधा, विद्या या फिर नियम। तो मेरे प्यारे बच्चों विधान का अर्थ होता है नियम, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं पच्चीसवां प्रश्न क्या है। प्रस्तुत पठित काव्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्न का सही विकल्प का चयन करना है, आपको पढ़ लेना है। चलिए हम प्रश्न की ओर आते हैं सबसे पहले। चलिए, गोपियों की दशा किस पक्षी की तरह हो गई थी? ये तो एकदम छोटा सा बालक मार देगा, क्योंकि इतना बढ़िया से ये वाला करवा चुका हूं। तो मेरे प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा राइट आंसर? हारिल, ठीक है। यहाँ नंद नंदन किसे कहा गया है? उद्धव को, सुदामा को, कृष्ण को या अक्रूर को? तो सुदामा एक सॉरी कृष्ण को कहा गया है, ठीक है। चलिए।
अगला प्रश्न है कि ललित ललित काले घुंघराले बाल कल्पना से पाले, यह पद्यांश किस कविता का अंश है? तो मेरे प्यारे बच्चों, पहला दिया है आत्म, आत्मकथ्य, दूसरा है कन्यादान, चौथा है अट नहीं रही है और तीसरा है उत्साह। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्साह। ठीक है, चलिए अगला है कि कवि बादल को क्या घेरने को कह रहा है? कवि बादल को क्या घेरने को कह रहा है? पूरा आकाश, जंगल, पहाड़, सागर, क्या घेरने को कह रहा है? तो पूरा का पूरा आकाश घेरने को कह रहा है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? आकाश। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है, कैप्टन कौन था? भाई बताओ। कैप्टन चश्मा बेचने वाला था। ठीक है, इस सब में क्या एक्सप्लेनेशन करना, सीधे आंसर मिलाओ। चलिए अगला देखते हैं कि लेखक ने खीरा खाने से क्यों इनकार कर दिया था? आत्मसम्मान की रक्षा के लिए, खाने की इच्छा नहीं थी, घमंडी होने के कारण, या फिर और एक ऑप्शन है। तो चलिए ऑप्शन क्या देखना है, राइट आंसर हम आगे मारते हैं कि आत्मसम्मान की रक्षा के लिए उन्होंने खीरा खाने से इनकार कर दिया था। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है, बिस्मिल्लाह खां क्या बजाते थे? छोटा सा बालक मार देगा सर, वो तो सहनाई बजाते थे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सहनाई। ठीक है, चलिए लेखिका मन्नू भंडारी का बचपन किस शहर में बीता? ये देखिए कानपुर, जयपुर, जैसलमेर या अजमेर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अजमेर। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि परशुराम के गुरु कौन थे? देखिए मैंने बताया था क्या कि परशुराम के गुरु शिवजी थे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? शिवजी। राइट आंसर शिवजी। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है कि कवि नागार्जुन, देखिए ये भी प्रश्न मैंने आपको उस समय बता रहा था, हर एक चैप्टर जब करवा रहा था मैंने बताया था कि बेटा आप भी हंड्रेड परसेंट लिख लो कि ये क्वेश्चन आने वाला है, और ये क्वेश्चन देखिए आपके सामने है, है कि नहीं? चलिए देखिए क्या है, नागार्जुन मैथिली में किस नाम से प्रतिष्ठित हैं? यात्रा, बाबा, यात्री या फिर भक्ति। तो मेरे प्यारे बच्चों मैंने क्या बताया था? यात्री। ठीक है, चलिए अगला है कि मृग तृष्णा का क्या अर्थ होता है? छलावा, मृग की प्यास, हिरन, दिखावा। ये भी प्रश्न बोला था कि बेटा हंड्रेड परसेंट आने वाला है और आपका आ चुका है। मैंने क्या बताया था कि मृग, मृग सोच के आप मार लेते हो कि हिरन वाला जितना भी होगा राइट आंसर होगा, तो बेटा यहाँ धोखा खा जाओगे। मैंने आपको ये बताया था कि हंड्रेड परसेंट आने वाला और ये आ चुका है, देखिए। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मृग तृष्णा का छलावा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि मुख्य गायक की आवाज कैसी? लीजिए मैंने जो भी पढ़ाया है वो आपका हंड्रेड परसेंट आ चुका है एग्जाम में। ठीक है, देखिए तो मुख्य गायक की आवाज कैसी होती है? हल्की फुल्की, लकड़ी जैसी पतली या चट्टान जैसी भारी? तो चट्टान जैसी भारी। ठीक है, चलिए अगला है कि भोलेनाथ के सिर में क्या थी? तेज दर्द था, छोटे छोटे बाल थे, लंबी लंबी जटाएं थी या घुंघराले बाल थे? तो मेरे प्यारे बच्चों लंबी लंबी जटाएं थे। ये भी बता चुका था कि बेटा ये आएगा एग्जाम में और ये आ चुका है।
चलिए, कभी कभी बच्चे किसका जुलूस निकालते थे? किसका जुलूस निकालते थे? नारेबाजी का, संगीत का, खेल का या फिर बारात का? गुड्डा गुड्डी का खेल खेलते हो आप भी, लड़कियां गुड़िया का खेल खेलेंगे, लड़का बारात निकालेंगे तो ये खेलेंगे। तो यहाँ जो है कभी कभी बच्चे किसका जुलूस निकालते थे? तो बारात का। ठीक है, चलिए अगला है, अगला प्रश्न है कि जॉर्ज पंचम की लाट कहाँ स्थित थे? आगरा में, बंबई में, कोलकाता में या दिल्ली में? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? दिल्ली। चलिए अब अगला और अंतिम प्रश्न सबसे इजी क्या है कि गंगटोक नगर की किस राज्य की राजधानी है? बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बिहार का पटना, झारखंड का रांची, ये सब पढ़ते आ रहे हैं। तो भाई सिक्किम, सिक्किम का गंगटोक। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपने सभी मेरे साथ मिला लिया होगा, आपने कितना स्कोर किया होगा ये भी पता चल गया होगा। तो इसी तरीके से मैं हमेशा कहता हूं कि एग्जाम दे करके आओ और EduFiber में आंसर मिलाओ, आपको पता चल जाएगा कि आपका रिजल्ट क्या है। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। नेक्स्ट जो आप एग्जाम दे के आओगे, आप हमसे मिलो, EduFiber में मिलो, आपको सारा Answer Key झट से मिल जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बाय बाय, जय हिंद।